हेलो दोस्तों, मैं हूं मीर और आज मैं एक्सप्लेन करूंगा 2020 में आई एक action thriller series the most dangerous game को। सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा जो मैंने थंबनेल पर लिखा है वो क्लिक बेट है, लेकिन फिर भी कई मायनों में ये सीरीज मुझे Squid Game से बेटर लगी। जैसे इसके डायलॉग जो बहुत ज्यादा रियलिस्टिक लगते हैं। जैसा आपने कई मूवीज में देखा होगा, कैरेक्टर इस तरह बात करते हैं जैसे आम जिंदगी में शायद ही कोई करता होगा। साथ ही आपके सामने कोई चाकू लेकर आपको मारने आ रहा है और आप एक आम इंसान है, कोई फाइटर या सोल्जर नहीं। भले से ही आपने बॉडी बना रखी है, लेकिन सामने वाले के हाथ में चाकू देखकर आप अपनी जान बचाकर भागना ही बेटर समझोगे। बस यही सब इस सीरीज में दिखाया गया है। तो मैंने आपका बहुत ज्यादा टाइम ले लिया, तो और ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। सीरीज की शुरुआत में हम हमारे हीरो डॉज को एक ऑफिस में किसी का इंतजार करते हुए देखते हैं। कुछ समय बाद वो जाकर माइल्स नाम के एक अमीर आदमी से मिलता है। दोनों की बातों से हमें समझ में आता है डॉज मरने वाला है। अगर इलाज कराने उसे कुछ पैसे मिल जाए तो वो मरने से पहले अपने बेटे को देखना चाहता है। तभी अचानक उसके सिर में जोर का दर्द होता है। मेडिसिन लेने के बाद उसका सिर का दर्द ठीक हो जाता है। यह डॉज माइल्स से पैसे लेने आया है क्योंकि उसकी संस्था ऐसे लोगों की मदद करती है और गारंटी के लिए उसके पास एक बिल्डिंग है। लेकिन माइल्स को पता है जो बिल्डिंग डॉज के पास है उसके पहले ही चार पार्टनर है और माइल्स ऐसे आदमी को पैसे नहीं देना चाहता था जो कुछ दिनों में ही मरने वाला हो। डॉज यहाँ निराश हो जाता है, लेकिन माइल्स को उससे हमदर्दी है। वो एक तरह से उसकी मदद कर सकता है, लेकिन इसके लिए डॉज को उस काम का खुद हिस्सा बनना होगा। डॉज को कुछ समझ नहीं आता। तब माइल्स बताता है वो किसी का मीडिएटर है, उसके पास बहुत अमीर क्लाइंट्स है जो किसी गेम के लिए बहुत बड़ी फीस देते हैं। डॉज को अभी भी कुछ समझ नहीं आता। तब माइल्स बताता है इस गेम को हंटिंग मतलब शिकार कहते हैं, वो भी सामने वाले के मरने तक। पहले तो डॉज हंसता है, लेकिन उसे समझ में आता है माइल्स बिल्कुल सीरियस है। इस गेम का हिस्सा बनकर वो अपनी फैमिली की मदद कर सकता है। डॉज को लगता है वो लोग मासूमों का शिकार करते हैं, लेकिन माइल्स कहता है वो मजबूरों का शिकार करते हैं। उसके क्लाइंट बूढ़े और अधमरों का शिकार नहीं करते, वो फिजिकली फिट लोगों को ही पसंद करते हैं। ये सब सुनकर डॉज पुलिस के पास जाना चाहता है, लेकिन वो पुलिस को बताएगा क्या, वो सब उसे पागल समझेंगे क्योंकि वो कुछ साबित नहीं कर सकता। लेकिन फिर डॉज जाने लगता है, लेकिन माइल्स उससे कहता है वो तो वैसे भी कभी भी मर सकता है, क्या वो मरने से पहले अपनी बीवी और बच्चे के लिए करोड़ों रुपए छोड़ना नहीं चाहता ताकि वो अपनी जिंदगी आराम से जी सके। माइल्स उसे सोचने के लिए समय देता है। अब कहानी कुछ दिन पहले फ्लैशबैक में जाती है। डॉज जॉगिंग कर रहा था। बैकग्राउंड नरेशन से हमें पता चलता है डॉज यूनिवर्सिटी में रनर रह चुका है। वो जॉगिंग करते हुए एक बिल्डिंग के पास आता है और उसकी छत से शहर देखता है। ये वही बिल्डिंग है जिसके बारे में वो माइल्स को बता रहा था। फिर वो अपने घर वापस आता है, लेकिन मेन गेट तक जाने की एक सीढ़ी का पत्थर टूट गया था।
डॉज उसे ठीक करके घर में आता है। अंदर हम बच्चे का झूला देखते हैं। कुछ देर बाद डॉज नाश्ता बना रहा था, तभी अचानक उसके सिर में जोर का दर्द होता है और कुछ ही सेकंड्स में ठीक भी हो जाता है। डॉज इस बारे में ज्यादा ना सोचते हुए पेन किलर खा लेता है। वहीं पर उसे बहुत सारे बिल्स और बैंक का नोटिस दिखाई देता है। डॉज अपनी बीवी वाल के लिए नाश्ता लेकर जाता है। उसकी वाइफ प्रेग्नेंट है। यहाँ डॉज उससे कहता है वो उससे बिल्स ना छुपाए। यहाँ हमें पता चलता है उनका घर भी लोन पर है, जिसका अभी दो लाख बीस हजार डॉलर बाकी है। वाल एक बहुत सपोर्टिव वाइफ है और वो दोनों बुरे वक्त से एक दूसरे का साथ देते आ रहे हैं। डॉज यहाँ थोड़ा खुश था क्योंकि शायद आज उसे अपनी बिल्डिंग के लिए कोई इन्वेस्टर मिल जाए। फिर वो जाकर उस इन्वेस्टर से मिलता है, लेकिन वो भी उसकी बिल्डिंग में पैसे लगाने मना कर देता है क्योंकि उसका प्रोजेक्ट पहले से ही घाटे में चल रहा था। शाम को डॉज और वाल उनके दोस्त लूगर से मिलते हैं। ये बार भी लूगर का ही है, लेकिन डॉज यहाँ भी परेशान था। फिर लूगर उससे बात करने जाता है। यहाँ पता चलता है डॉज ने अपने पास का सब कुछ और लूगर के पचास हजार भी उस बिल्डिंग में लगा दिए। डॉज काफी परेशान था, तभी लूगर उसे सामने के गैराज की बिल्डिंग दिखाता है। लूगर बचपन की कुछ शरारत याद दिलाकर उसे थोड़ा शांत करता है। अगले दिन डॉज कहीं जा रहा था, लेकिन बस से उतरते ही उसे फिर से सिर में दर्द होता है, लेकिन इस बार ये इतना तेज था कि डॉज रोड पर ही बेहोश हो जाता है। फिर हम वाल को हॉस्पिटल आते हुए देखते हैं। सामने ही एक पुलिस वाला उसे आवाज देता है। वो बताता है उसे डॉज रोड पर मिला। वो उसे हॉस्पिटल के डी विंग में लेकर जाता है जहां डॉज को रखा गया था। फिर वहां डॉक्टर लेवी और रजनी सिंह आते हैं। डॉज को पहले भी ऐसा सिर दर्द हुआ है जो उसने वाल को बताया नहीं था। तब डॉक्टर लेवी उसका सिटी स्कैन दिखाते हुए कहता है उसके सिर में एक ट्यूमर है जो काफी बड़ा हो चुका है, इसीलिए अब उसका ऑपरेशन नहीं किया जा सकता। वाल को इस बात का यकीन ही नहीं होता, लेकिन डॉक्टर सिंगल बताती है डॉक्टर लेवी इस बीमारी में एक्सपर्ट है और वो जिस भी डॉक्टर के पास जाएंगे वो यही बोलेगा। ये सुनकर डॉज रोने लगता है। पहले ही उसकी परेशानियां कम नहीं थी जो अब वो अपने बच्चे को देखने से पहले ही मरने वाला है। वाल अभी भी कन्विंस नहीं हुई थी, वो दूसरे डॉक्टर के पास जाना चाहती थी, लेकिन डॉज बताता है वो नहीं जा सकते क्योंकि उसका इंश्योरेंस नहीं है। उसने अपना नाम कटाकर वाल और बच्चे का इंश्योरेंस लिया है क्योंकि उसके पास इतने पैसे ही नहीं थे। तब जो वार्ड बॉय उसे व्हीलचेयर पर लाया था वो डॉज को एक एनजीओ का कार्ड देता है जो बीमार लोगों की मदद करते हैं। ये माइल्स के कंपनी का कार्ड था। रात में डॉज लूगर के साथ था। वो अपनी किस्मत पर रो रहा था क्योंकि शायद अब वो अपने बच्चे को देख तक नहीं पाएगा। लूगर अलग अलग इलाज बता रहा था, लेकिन तब उसकी नजर माइल्स के कार्ड पर जाती है और वो माइल्स के पास मदद के लिए जाने का फैसला करता है और इस तरह वो माइल्स के पास आया था। अब कहानी प्रेजेंट टाइम में आती है। वो माइल्स के पास आता है, मतलब वो गेम खेलने तैयार है। कुछ बात करने के बाद माइल्स उसे गेम के रूल्स बताता है। पहला, अगर एक बार उसने गेम के लिए हाँ कर दी तो गेम रुकेगा नहीं। शुरू होने के बाद वो जिससे भी मिलेगा, चाहे वो औरत हो या आदमी, काला हो या गोरा, अमीर हो या कोई भिखारी, कोई भी शिकारी हो सकता है। अगला रूल, ये गेम इसी शहर में होगा। अगर वो शहर से बाहर गया तो गेम खत्म नहीं होगा बल्कि उसके मरने तक शुरू रहेगा। पुलिस के पास जाना, खुद को गिरफ्तार करवाना, किसी को गेम के बारे में बताना सब रूल्स के खिलाफ है। सिर्फ वो और उसके पास शिकारी, उसके पास कोई पैसे, मोबाइल आईडी नहीं होगा और जीतने वाले पैसे तो गेम शुरू होने से पहले ही उसके अकाउंट में पचास हजार डॉलर जमा हो जाएंगे किसी विदेशी अकाउंट से और हर घंटे बढ़ते जाएंगे। बीस घंटे के बाद पैसा एक घंटे के एक मिलियन के हिसाब से बढ़ता जाएगा और आखिरी चौबीस घंटे का पांच मिलियन डॉलर, जिसका टोटल होता है twenty four point five million dollar. मतलब चौबीस घंटे में गेम खत्म हो जाएगा और जितनी देर वो जिंदा रहेगा उतना पैसा वो अपनी फैमिली के लिए छोड़कर जा सकता है। उसका फोन आने से पहले माइल्स ने उसके बारे में सब पता किया था। डॉज एक खिलाड़ी रह चुका है और वो इस शहर को शिकारियों से अच्छी तरह जानता है। फिर वो डॉज को एक फोन दिखाता है जो उसे अपने पास रखना होगा। एक घंटा होते ही इस फोन में उसके पैसे डिपॉजिट का मैसेज आएगा और एक घंटा होते ही ये फोन उसकी लोकेशन बताएगा, वो भी सिर्फ पंद्रह सेकंड के लिए। उसके बाद वो छुप सकता है, वो फोन कहीं छोड़ नहीं सकता क्योंकि ये रूल्स के खिलाफ है। फिर माइल्स उसे बहुत सारे पैसे देता है लेकिन डॉज पैसे और मोबाइल नहीं लेता। तब माइल्स अपना पर्सनल नंबर लिखकर उसके जेब में रख देता है। तब डॉज कहता है वो उससे नर्क में ही मिलेगा, लेकिन माइल्स कहता है वो तो स्वर्ग में जाएगा। अगले दिन डॉज इन्वेस्टर को अपनी बिल्डिंग दिखा रहा था लेकिन बात नहीं बनती। वो उससे कहता भी है उसकी फैमिली काफी मुसीबत में है और उसके पास बस ये एक ही बिल्डिंग है, लेकिन वो इन्वेस्टर उसे गुड विशेष देकर चला जाता है। रात में वो लूगर के साथ था, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था आगे क्या करे। तब लूगर उसे अपने बच्चे के लिए इस हालात से भी लड़ने कहता है। फिर रात में डॉज वाल से झूठ बोलता है, जेरी मतलब वो इन्वेस्टर पैसे लगाने तैयार है और जो पैसे मिलेंगे उससे वो खुद का इलाज करवाएगा। ये सुनकर वाल बहुत खुश होती है, लेकिन ये एक झूठ था। रात में वो माइल्स को कॉल करता है और गेम खेलने तैयार हो जाता है। अगली सुबह सूरज निकलने से पहले वो वाल और अपने बच्चे से आखिरी बार मिलता है। वाल के पूछने पर वो कहता है वो जॉगिंग के लिए जा रहा है। फिर वो एक रेस्टोरेंट में आता है जहां माइल्स पहले से उसका इंतजार कर रहा था। डॉज डरकर वापस जाने की सोच रहा था, लेकिन माइल्स उससे कहता है वापस जाकर वो क्या कर लेगा, कम से कम इससे वो अपने परिवार के लिए पैसे तो बना सकता है। ये सुनकर डॉज मान जाता है। फिर माइल्स के कहने पर डॉज अपने पास की सभी चीजें उसे दे देता है, लेकिन अपने बच्चे का अल्ट्रासाउंड रख लेता है। फिर माइल्स उसे चेक करता है क्योंकि पिछली बार एक आदमी ने अपने जूते में चाकू छुपा रखा था, मतलब माइल्स इस खेल में पहले काफी लोगों को फंसा चुका है। फिर माइल्स उसे फोन देता है जिसमें एक ही ऐप है। डॉज देखता है उसके अकाउंट में पचास हजार डॉलर जमा हो चुके हैं। ये पहले घंटे की कीमत थी, चाहे वो जिंदा रहे या ना रहे। डॉज घबरा रहा था। तब माइल्स उससे कहता है कि भीड़ उसकी ढाल है, शिकारी कभी भी उसे भीड़ में नहीं मारेंगे वरना उन्हें जेल में रहना होगा उस नकली आईडी के साथ जो उसने उन्हें दी है। वो आगे कहता है वो हमेशा चौकन्ना रहे और किसी पर भी भरोसा ना करे। गेम सूरज निकलने से अगली सुबह सूरज निकलने तक चलेगा। डॉज पूछता है शिकारियों को कब पता चलेगा, लेकिन माइल्स बताता है पांचों यहीं पर है, वो कोई भी हो सकते हैं। तभी सूरज निकल जाता है और गेम शुरू होता है।
उसके पास भागने के लिए तीन मिनट का एडवांटेज है। साथ ही माइल्स उसे बताता है इस गेम में तीन एफ है, फाइट, फ्लाइट और फ्रीज, और तीसरा एफ उसे मरवा देगा। डॉज तुरंत वहां से निकलकर भागना शुरू करता है। वो भागते हुए एक बस में चढ़ता है, लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे। ड्राइवर उसे उतरने कहता है, लेकिन डॉज रोज इसी बस से जाया करता था, इसीलिए ड्राइवर मान जाता है। बस में बैठते ही उसके सिर में फिर दर्द होता है, लेकिन माइल्स ने उसकी दवा नहीं ली थी। दवा खाते ही वो ठीक हो जाता है, लेकिन बस चलने से पहले ही एक आदमी बस में चढ़ता है। डॉज उसे गौर से देख रहा था और इत्तेफाक से वो आदमी उसके ही पास आकर बैठता है। कुछ देर बाद वो आदमी अपने पास का ब्रीफकेस खोलने लगता है, लेकिन डॉज जल्दी से वहां से उठकर ड्राइवर को बस रोकने बोलता है और उसके ना मानने पर उसे गालियां देता है, इसीलिए ड्राइवर उसे उतार देता है। लेकिन उस आदमी के केस में सिर्फ खाना था। डॉज बस से उतरकर भागना शुरू करता है। वही घर पर वाल ट्यूमर के इलाज के बारे में सर्च कर रही थी, तभी उसे बैंक से मेल आता है। जब वो लॉगिन करके देखती है उसे पचास हजार का डिपॉजिट दिखाई देता है, जो देखकर वो काफी हैरान थी। वो तुरंत डॉज को कॉल करती है, लेकिन फोन माइल्स के पास था और माइल्स किसी बिल्डिंग में आता है जहां उसका पूरा सेटअप लगा हुआ था। वाल उसके लिए वॉइस मेल छोड़ती है। उसे लग रहा था उस इन्वेस्टर ने डिपॉजिट करवाए हैं जिसके बारे में डॉज ने उसे कल रात बताया था। इस तरफ एक आदमी ने डॉज पर नजर रखी थी। ये क्लीनर है जो क्राइम के सारे सबूत मिटाता है। डॉज देखता है एक कार उसे फॉलो कर रही थी, तभी एक गन शॉट की आवाज आती है और डॉज डर कर वहां से भागता है। इससे उसका एक्सीडेंट भी होता है, लेकिन उसे ज्यादा चोट नहीं आती। लेकिन आवाज एक कार के साइलेंसर की थी, लेकिन डॉज उस आवाज से भी डर कर भागता है। वो एक मॉल के पास पहुंचता है और वो जितना भीड़ में रहेगा उतना सेफ होगा, इसीलिए वो मॉल के अंदर चला जाता है। वो ऊपर जाकर एक चेयर पर बैठता है, तभी उसे लिफ्ट दिखाई देती है जिसमें एक औरत अपनी बच्ची के साथ जा रही थी। वो दौड़कर लिफ्ट में जाता है, लेकिन लिफ्ट का दरवाजा बंद होने से पहले ही वहाँ एक आदमी आता है। डॉज को डर था कहीं ये आदमी शिकारी तो नहीं, इसीलिए वो उस औरत के बैग में से पेन ले लेता है, लेकिन लिफ्ट के फ्लोर पर आने पर वो आदमी भी बाहर चला जाता है। फिर डॉज खुद को शांत करता है और अपनी रनिंग ट्रेनिंग याद करता है। वो लिफ्ट के बाहर कॉरिडोर में आता है, लेकिन जब वो कॉरिडोर में आगे बढ़ता है उसके पीछे वही लिफ्ट वाला आदमी खड़ा था, मतलब ये एक शिकारी है। तभी उसके हाथ की किसी मशीन में से उसके पास एक चाकू आता है और वो डॉज की तरफ दौड़ता है। वो तुरंत सीढ़ियों से ऊपर भागता है और एक बाथरूम में जाकर टॉयलेट में छुप जाता है। कुछ समय बाद बाथरूम में कोई आता है, ये वही आदमी है। वो नीचे झुककर टॉयलेट में देखता है, लेकिन डॉज कबोर्ड के ऊपर बैठा था। फिर वो आदमी अपना कोट उतार कर मजे से गाना गाने लगता है। फिर वो बोलता है उसे पता है डॉज यही छुपा है। वो एक एक करके टॉयलेट के दरवाजे खोलता है और आखिरी दरवाजे के अंदर हाथ में पेन लिए उसे डॉज मिल जाता है। फिर वो माइल्स को कॉल करता है क्योंकि उसने कुछ और बताया था, लेकिन ये शिकार एक घंटा भी नहीं टिका।
माइल्स उसे और डॉज को सॉरी बोलता है, लेकिन डॉज दरवाजा उसके मुंह पे मारकर भाग जाता है। ये देखकर वो काफी खुश होता है क्योंकि अब उसे शिकार करने में मजा आएगा। माइल्स को भी पता चलता है डॉज बचकर भाग गया। वही घर पर उस इन्वेस्टर का वॉइस मेल आता है जिसके बारे में डॉज ने वाल को बताया था। दरअसल वो डॉज को अपनी कंपनी में जॉब ऑफर कर रहा था। तब तुरंत ही एक और मेल आता है। वाल देखती है उनके अकाउंट में और पचास हजार जमा हो गए। ये सब देखकर वाल बहुत ज्यादा हैरान थी। वही दूसरी तरफ डॉज ग्राउंड फ्लोर पर पहुंचता है। मोबाइल में उसे भी नोटिफिकेशन आया था। साथ ही अगला घंटा शुरू होने वाला था। छुपने के लिए उसके पास पंद्रह सेकंड थे। वो भीड़ में मिलने की कोशिश करता है, तभी अचानक एक आदमी उस पर चाकू रख देता है। ये दूसरा शिकारी है। वो डॉज को ऊपर की तरफ ले जाता है। उसी समय वो सूट वाला आदमी भी वहां पहुंचता है। इस तरफ डॉज का फोन ना लगने पर वाल लूगर को कॉल करती है। वो लूगर को सब कुछ बताती है। अब उसकी डील नहीं हुई, फिर भी उनके अकाउंट में पैसे जमा हो रहे हैं। उसे लगने लगा था डॉज मुसीबत में है। इस तरफ वो आदमी डॉज को कहीं ले जा रहा था, तभी वो सूट वाला आदमी उन्हें देख लेता है और तुरंत ही एक्सेलेटर खराब कर देता है और मौका मिलते ही डॉज उसे मारकर वहां से भाग जाता है। डॉज बाहर की तरफ भाग रहा था। रास्ते में उसे क्लीनर दिखाई देता है, लेकिन वो आगे बढ़ता है। उसके पीछे अभी भी वो सूट वाला आदमी था। डॉज भाग रहा था, लेकिन एक साइकिल से बचते हुए वो सीढ़ियों से नीचे गिर जाता है। संभलने पर वो देखता है वो आदमी उसके सामने खड़ा था और वहां से भागने का दूसरा रास्ता भी नहीं है। लेकिन उसकी किस्मत अच्छी थी क्योंकि सही समय पर वहां एक पुलिस वाला आ गया था। उसने डॉज को गिरते हुए देखा था। इस मौके का फायदा उठाकर डॉज वहां से भी निकल जाता है। वो रोड पर आकर एक साइकिल चुराता है, लेकिन वो दूसरा शिकारी उसे पकड़ लेता है। यहाँ दोनों में फाइट होती है, लेकिन उस आदमी का पैर साइकिल में फंस गया था। वो डॉज को चाकू फेंक कर मारता है, लेकिन उसका निशाना चूक जाता है। फिर डॉज बचते हुए मेट्रो स्टेशन पर आता है, लेकिन सामने ही वो सूट वाला आदमी खड़ा था। वो डॉज की तरफ बढ़ता है, लेकिन वो उसे चकमा देकर ट्रेन में चढ़ जाता है। अभी कुछ देर के लिए वो सेफ था। वही दोनों शिकारी मिलते हैं। वो आदमी उसके शिकार में टांग अड़ाने के लिए उस पर भड़क रहा था, लेकिन वो कहता है अगर उसने कॉलर नहीं छोड़ा तो उसे जिंदगी भर एक गोटी से काम चलाना पड़ेगा, क्योंकि उसके हाथ में चाकू है। इसीलिए इस आदमी को उसे छोड़ना पड़ता है। इस तरफ माइल्स काफी खुश हो रहा था क्योंकि डॉज ने दो बार दोनों शिकारियों को चकमा दे दिया था। लेकिन ट्रेन में भी डॉज सेफ नहीं है क्योंकि तीन शिकारी और है और वो कौन है उसे अभी तक नहीं पता। फिर डॉज एक चर्च में आता है जो फिलहाल बिल्कुल खाली थी। वो चर्च के कन्फेशन बॉक्स में जाता है जहां पादरी पहले से बैठा हुआ था। डॉज पादरी से बातें करने लगता है, लेकिन उसे नहीं बताता कि वो कोई गेम का हिस्सा है। इस तरफ वाल लूगर के साथ बैंक आती है ये पता लगाने के लिए कि पैसा आ कहां से रहा है, लेकिन इंटरनेशनल रूल्स की वजह से उन्हें पता नहीं चल रहा था पैसा आ कहां से रहा है। बैंक एम्प्लॉय को लगता है उन्हें भी नहीं पता, लेकिन वाल के बोलने से पहले ही लूगर बहाना बनाने लगता है कि वाल के अंकल बहुत अमीर थे, ये उनके ही प्रॉपर्टी के पैसे हैं, बस वो चाहते हैं उनके कजन्स को इस बारे में पता ना चले। वाल भी उसकी हाँ में हाँ मिलाती है।
बैंक एम्प्लॉय बताती है पैसे हर घंटे 45 मिनट में डिपॉजिट हो रहे हैं और अभी अभी एक और डिपॉजिट हुआ है। वो ये बात अपने मैनेजर को बताना चाहती थी, लेकिन लूगर मना कर देता है और दोनों वहां से उठ जाते हैं। अब तक तीन लाख डॉलर जमा हो चुके थे। लूगर को लगने लगा था डॉज किसी मुसीबत में है और वो ये बात किसी और को बताना नहीं चाहता था। इस तरफ डॉज अभी भी पादरी से बात कर रहा था, लेकिन तभी उसे सामने किसी की परछाई दिखाई देती है। वो पर्दा तोड़कर उस पर हमला कर देता है। वो एक आम आदमी था जो अपनी बारी का वेट कर रहा था। पादरी उसे शांत करता है और उससे पूछता है आखिर उसके साथ चल क्या रहा है। वहीं दूसरी तरफ वाल ने पुलिस को बुलाया था। ऑफिसर उससे बहुत सारे सवाल पूछता है वो, लेकिन वो 24 घंटों तक डॉज के मिसिंग की कंप्लेन लिख नहीं सकता, लेकिन फिर भी वो पूछताछ करेगा। उसे लगता है डॉज कोई गैर कानूनी काम कर रहा है और वहीं से वो पैसे आ रहे होंगे, लेकिन वाल कहती है डॉज कभी कोई गलत काम नहीं कर सकता। इस तरफ चर्च में डॉज का अगला घंटा होने वाला था, लेकिन पादरी लगातार उससे पूछ ही रहा था, लेकिन तभी टाइम हो जाता है और सभी शिकारियों को उसकी लोकेशन मिल जाती है। लेकिन यहाँ डॉज को एक शौक लगता है। दरअसल वो पादरी तीसरा शिकारी है। माइल्स को लगता है अब डॉज बचने नहीं वाला, इसीलिए वो अपने क्लीनर को वहां भेजता है। इस तरफ डॉज वहां से भागने की कोशिश करता है, लेकिन उसने चर्च के सभी दरवाजे बंद कर दिए थे। वो बताता है वो एक साइकोलॉजिस्ट है, इसीलिए उसने अंदाजा लगाया डॉज आगे कहाँ जाएगा। चर्च में आकर उसने दरवाजे बंद किए और पादरी के कपड़े पहन लिए। उसके हाथ में एक हथौड़ा था। डॉज कहता है उसकी फैमिली है, लेकिन उसे ये पहले से पता है क्योंकि उसने डॉज की प्रोफाइल पढ़ी है। फिर वो डॉज पर हथौड़े से हमला कर देता है, लेकिन बचते हुए वो गेट का ताला तोड़ देता है। लेकिन जब वो उसे मारने ही वाला था उसका हाथ ग्रिल में फंस जाता है। ये देखते ही डॉज उसका हाथ दबाकर हथौड़ा छुड़वा देता है, लेकिन वो छूटकर उसका गला दबाने लगता है। लेकिन डॉज फिर से फाइट बैक करता है और उसे कमरे में लॉक कर देता है। वो डॉज को धमकी देता है कि वो चर्च को आग लगा दे, क्योंकि वो बच गया तो उसे छोड़ेगा नहीं। और तभी मौका मिलते ही वो डॉज के पैर पर हथौड़ा मार देता है। वो बकवास करने लगता है, लेकिन डॉज जाने से पहले चर्च का डोनेशन बॉक्स तोड़कर उसके पैसे ले लेता है। बाहर निकलने पर उसे कार दिखाई देती है। ये वही कार है जो उसे सुबह फॉलो कर रही थी। डॉज अपने पास के हथौड़े से उसका टायर पंचर कर देता है। इस तरफ माइल्स को यकीन ही नहीं होता कि डॉज फिर से बचकर निकल गया। उसका क्लीनर चर्च में आता है, जहां उन्हें पता चलता है डॉज ने शिकारी को लॉक कर दिया है। वो उससे खुद को बाहर निकालने कहता है, लेकिन ये रूल्स के खिलाफ था। वो उसे बताता है पुलिस को बोलना वो दूसरे शहर से आया है, कुछ गुंडों ने डोनेशन बॉक्स लूटा और उसे यहाँ मारकर बंद कर दिया, लेकिन इसमें बहुत टाइम लग सकता है, लेकिन वो उसकी और मदद नहीं कर सकते। वही डॉज माइल्स को कॉल करता है क्योंकि उसकी पूरी डिटेल उस आदमी को पता थी। तब माइल्स कहता है उसके गेम के लिए हाँ बोलने पर उसकी टीम ने डॉज की रिसर्च की थी, लेकिन डॉज गेम रोकने बोल रहा था क्योंकि उसके पैर में चोट लगी है, लेकिन ये उसकी प्रॉब्लम है, वो देखे उसे आगे क्या करना है। फिर डॉज चर्च के चुराए पैसों से कुछ मेडिसिन खरीदता है और अपनी मरहम पट्टी करता है और कुछ देर में फिर से दौड़ने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन एक कदम बढ़ाते ही वो दर्द से गिर जाता है। अब वो दौड़ नहीं सकता था, इस तरफ वो सूट वाला आदमी डॉज की आखिरी लोकेशन से उसे ट्रेस कर रहा था। फिर वो माइल्स को कॉल करता है। यहाँ हमें पता चलता है ये आदमी हमेशा रूल्स के मुताबिक ही खेलता है। माइल्स देखता है वो डॉज के काफी करीब है। वही डॉज किसी स्टेडियम के पास आता है। वहाँ एक बंदे ने टी शर्ट का स्टॉल लगाया था। डॉज देखता है चार बजकर इकतालीस मिनट हो रहे थे, मतलब सोलह मिनट में सभी को उसकी लोकेशन मिल जाएगी। लेकिन जैसे ही वो आदमी डॉज को देखता है उसे वहां से जाने के लिए कहता है, क्योंकि वो उसे होमलेस आदमी समझ रहा था। डॉज साइड में खड़ा होकर मैच की कमेंट्री सुनने लगता है। इस तरफ वाल परेशान हो रही थी। उसने लूगर को कॉल किया था क्योंकि उसके अकाउंट में दो मिलियन से ज्यादा पैसे जमा हो चुके थे। लूगर भी उसे ढूंढने निकलता है। इस तरफ जैसे ही चार बजकर पैंतालीस होते हैं डॉज वहां से आगे बढ़ता है और चुपके से मैच की टी शर्ट और कैप उठा लेता है। घर पर वाल डॉज का ऑफिस चेक करती है जहां उसे माइल्स का कार्ड मिलता है। इस तरफ डॉज कहीं आकर खड़ा हो जाता है और उसकी लोकेशन हाइड होने में बस पंद्रह सेकंड बचे थे। वो सूट वाला आदमी भी अपनी स्पोर्ट कार से उसी तरफ आ रहा था। डॉज उल्टी गिनती गिनते हुए कैप और टी शर्ट पहनता है। वो आदमी भी दौड़ता हुआ उसकी तरफ आ रहा था, लेकिन टाइम खत्म होते ही बहुत से लोग उसी की तरह टी शर्ट पहने बाहर निकलते हैं क्योंकि वो स्टेडियम के गेट के सामने था। वो आदमी भी वहां पहुंचता है। डॉज की लोकेशन हाइड हो जाती है, लेकिन सामने उसे पूरी भीड़ लगभग एक ही जैसे कपड़े पहने हुए दिखाई देती है। वो भीड़ में जाकर डॉज को ढूंढने लगता है, लेकिन डॉज उससे आगे निकल गया था। वो उसकी इस मूव के लिए तारीफ करता है। वो एक आदमी को डॉज समझकर रोकता है, लेकिन वो कोई और था। वो एक जगह चढ़कर उसे ढूंढने लगता है। तभी डॉज उस टी शर्ट वाले के पास से गुजरता है। वो उसे पहचान लेता है और अपनी टी शर्ट उससे वापस लेने लगता है, लेकिन इसी बीच वो सूट वाला आदमी उसे देख लेता है और उसके पीछे जाने लगता है। पार्किंग में एक कपल अपने बच्चों के साथ वापस जा रहे थे। मौका मिलते ही डॉज उनकी डिक्की में छुप जाता है। उसके डिक्की में जाते ही वो सूट वाला आदमी वहां आता है। दूसरी तरफ माइल्स को पता चलता है डॉज बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है क्योंकि वो किसी गाड़ी में है। लेकिन यही सबसे खतरनाक बात थी क्योंकि वो लोग शहर से बाहर जा रहे थे। अगर वो शहर से बाहर चले गए तो ये गेम उसके मरने तक खत्म नहीं होगा। वही डिक्की में डॉज को उनकी बातों से समझ में आता है वो इस शहर से बाहर जा रहे हैं। तभी उसे माइल्स का रूल याद आता है। वो डिक्की में शोर करने लगता है। कपल को कुछ आवाज आती है। वो आदमी अपनी बीवी के मना करने के बाद भी कार साइड में रोकता है और दोनों उतर कर डिक्की चेक करने जाते हैं। जैसे ही वो डिक्की खोलते हैं डॉज बाहर निकलता है। वो औरत पुलिस को कॉल करने लगती है, लेकिन डॉज उसका और उस आदमी का फोन फेंक देता है। लकीली वो शहर के अंदर ही थे। डॉज कार में उनके बच्चों को देखता है और उन्हें सॉरी बोलकर वहां से चला जाता है। डॉज जख्मी हालत में शहर की तरफ जा रहा था। तभी पेट्रोल पंप पर उसे एक टैक्सी दिखाई देती है। टैक्सी ड्राइवर के अंदर जाते ही वो टैक्सी चुरा लेता है और शहर की तरफ निकलता है। इस तरफ माइल्स को पता चलता है शहर की हद पर एक टैक्सी चोरी की रिपोर्ट हुई है। साथ ही कुछ दूरी पर एक फैमिली के साथ किसी के मारपीट की भी रिपोर्ट हुई है और दोनों की ही हुलिये डॉज से मिलते हैं। लेकिन माइल्स को इसमें कुछ खास बात नहीं लगती क्योंकि ये आम बात है, उनके गेम में ये होता रहता है। तभी उन्हें पता चलता है डॉज कहाँ गया है और हम देखते हैं डॉज अपने घर आया था। अब तक रात भी हो चुकी थी। वो घर के सामने गाड़ी खड़ी करके वाल को परेशान देख रहा था। फिर वो टैक्सी से उतरकर।
घर की तरफ जाता है, लेकिन उसे सामने की सीढ़ी का पत्थर निकला हुआ दिखाई देता है, मतलब यहाँ कोई आया है। तभी वहाँ कोई बाइक से आता है। डॉज तुरंत कार की तरफ भागता है। वो उस पर हमला करता है। शोर सुनकर वाल बाहर आती है। उसे डॉज कार में बैठते हुए दिखाई देता है। वो उस बाइकर को अपने घर से दूर लेकर जाता है। यहाँ एक चेस सीन होता है। कुछ ही देर बाद डॉज देखता है वो बाइक गिर गई क्योंकि वो बाइकर कार में आ गया था और तभी पीछे से बाइकर एक तार से डॉज की गर्दन काटने वाला था। डॉज ने उसे रोके रखा था जिससे उसका हाथ कट गया था। काफी देर स्ट्रगल करने के बाद डॉज कार स्पीड से एक बैरिकेड से क्रैश करवा देता है। डॉज को सीट बेल्ट और एयरबैग ने बचा लिया था। वो देखता है ये वही आदमी है जो उसे चर्च में मिला था। ये बहुत ज्यादा बड़बड़ करता था। डॉज उसे मारने पत्थर उठाता है, लेकिन वो हंसने लगता है क्योंकि वो कभी कातिल नहीं बन सकता। फिर वो उसे उकसाने लगता है क्योंकि उसने इस गेम को पर्सनल ले लिया था। वो डॉज को धमकी देने लगता है कि वो उसे एक दिन मार ही देगा और साथ ही उसकी बीवी वाल को भी। लेकिन अब बहुत ज्यादा हो गया था, इसीलिए डॉज पत्थर से उसे मार देता है। दूसरी तरफ वाल माइल्स के ऑफिस में पहुंचती है, लेकिन उसका ऑफिस पूरी तरह खाली और बंद पड़ा था। इधर माइल्स को पता चलता है डॉज ने उस आदमी को मार दिया है। वो काफी हैरान था कि डॉज इस हद तक जा सकता है। वही उसके क्लीनर ने बॉडी को ठिकाने लगा दी थी, टैक्सी जला दी थी और सारे सबूत मिटा दिए थे। पहला खून किसी सदमे से कम नहीं होता। माइल्स को लगता है अब डॉज ज्यादा देर तक टिक नहीं पाएगा। वही डॉज किसी क्रूज राइड के पास आता है। वहां के एक स्टॉल से वो पानी मांगता है, लेकिन उसके पास सोडा था। डॉज के पास पैसे नहीं थे। उसके रिक्वेस्ट करने पर भी वो उसे सोडा नहीं देता। डॉज वहां से वापस जा रहा था, तभी उसे दूसरा शिकारी दिखाई देता है। वो वापस जाकर स्टॉल से जबरदस्ती सोडा उठाने की कोशिश करता है। स्टोर कीपर उसे भगा देता है, लेकिन असल में उसने काउंटर पर रखी क्रूज की टिकट उठा ली थी। डॉज क्रूज पर चढ़ जाता है। सामने ही एक स्टाफ की लड़की से वो इस टूर का समय पूछता है। वो बताती है ये 45 मिनट का टूर है और अभी 10 बजने में 2 मिनट बाकी थे, मतलब उसकी लोकेशन 2 मिनट में सबको पता चल जाएगी। वो अंदर जाता है जहां उसे पानी दिखाई देता है। वो बस पानी पीने ही वाला था, तभी वही लड़की आकर उसे रोक देती है क्योंकि बुफे शुरू होने में टाइम है। लेकिन तब पता चलता है ये लड़की चौथी शिकारी है। वो तुरंत ही डॉज पर हमला कर देती है। यहाँ दोनों में फाइट शुरू होती है, लेकिन वो लड़की बहुत तेज थी। डॉज उसका सामना नहीं कर पाता। वो एक स्टिक से उसे मारने ही वाली थी, लेकिन तभी डॉज एक दिए से उसकी पैंट में आग लगा देता है और तुरंत वहां से भागता है। डॉज शिप के ऊपर जाता है, लेकिन वहां से भागने का कोई रास्ता नहीं था। वो लड़की भी वहां आ गई थी। वो बताती है सामने का ब्रिज पार करते ही वो कनाडा में होगे और ये गेम कभी खत्म नहीं होगा। ये जानते ही डॉज तुरंत ही शिप के ऊपर चढ़ता है और ब्रिज से लटक जाता है। उसके पीछे वो लड़की भी ब्रिज पर लटकती है। अब दोनों अमेरिका की बॉर्डर पर साथ में लटके थे। वो लड़की उसके पास आने लगती है, लेकिन उसके करीब आते ही डॉज उसे मारकर गिरा देता है और वो नीचे पानी में गिर जाती है।
माइल्स उसे देख रहा था, वो काफी हैरान होता है क्योंकि डॉज उस लड़की से भी बच गया था। डॉज एक डस्टबिन से कपड़े उठाता है, साथ ही बैकग्राउंड में माइल्स की आवाज चल रही थी कि बहुत जल्द डॉज बहुत ज्यादा थक जाएगा और जब उसकी लोकेशन पता चलेगी वो रिएक्ट भी नहीं कर पाएगा और जब उसे लगेगा ये गेम खत्म होने वाला है तब ही वो मारा जाएगा। डॉज एक पार्क में आया था, वो गड्ढे में जमा पानी पीने लगता है जहां उसके सामने एक कुत्ता भी पानी पी रहा था। अब 10 सेकंड्स में उसकी लोकेशन शो होने वाली थी और जैसा माइल्स ने कहा था वो रिएक्ट भी नहीं करता। डॉज अपनी हार मानकर वहां खड़ा हो जाता है, लेकिन उस कार में लूगर था। डॉज लूगर को देखकर हैरान होता है और तुरंत ही उसके साथ बैठ जाता है। डॉज उससे पूछता है उसने उसे ढूंढा कैसे। लूगर उसे बताता है वो रात भर से उसे ढूंढ रहा है और उसे याद आया जब भी वो सैड होता था तब वो प्ले ग्राउंड में जाकर बैठ जाता था। लूगर पूछता है आखिर ये सब चल क्या रहा है, लेकिन डॉज उसे कुछ बता नहीं सकता था। तभी वो देखता है सूट वाला आदमी उनका पीछा कर रहा है और वो आराम से गाना सुनते हुए उनके पीछे था। डॉज लूगर को गाड़ी फुटपाथ के पास लेने कहता है और उससे कहता है वो उसका पीछा ना करे और चलती गाड़ी से कूद जाता है। लूगर कार डस्टबिन से टकरा देता है। वो सूट वाला आदमी कार से उतरकर उसे ढूंढने लगता है। इस तरफ डॉज बचकर जा रहा था तभी उसे कोई मारकर बेहोश कर देता है। जब उसे होश आता है तब पता चलता है उसे यहाँ की लोकल गैंग ने पकड़ रखा है। दूसरी तरफ लूगर ने वाल को अपने बार में बुलाया था। लूगर उसे सब बता देता है। उसे लग रहा था डॉज का पाला बहुत खतरनाक लोगों से पड़ा है, इसीलिए वाल को सेफ रखने उसने उसे यहाँ बुलाया है। इस तरफ उन लोगों को लग रहा था डॉज कोई ड्रग डीलर है जो उनके एरिया में माल बेचने आया है। उन्होंने उसकी तलाशी ली थी। उसकी जेब में सिर्फ दो चीजें थी, एक उसका फोन, दूसरी उसकी पेन किलर्स। उसने फोन का ऐप देखा था और उसे पता चल गया था डॉज के अकाउंट में पंद्रह मिलियन डॉलर है। उसे लग रहा था डॉज किसी दूसरे गैंग का है जो उसके एरिया में नकली ड्रग बेच रहे हैं, क्योंकि जो पेन किलर उसके पास मिली है वो सिर्फ मामूली सी एस्प्रिन की गोलियां है, जबकि डॉज को लग रहा था वो पेन किलर है। वो लड़का सोच रहा था डॉज को छुड़वाने के बदले उसका गैंग उसे पंद्रह मिलियन डॉलर देगा। डॉज उन्हें समझाने की कोशिश करता है उसके पीछे बहुत खतरनाक लोग पड़े हैं, अगर उन्होंने उसे दो मिनट में जाने नहीं दिया तो यहाँ कोई नहीं बचेगा, क्योंकि अभी चार बजने में दो मिनट बचे थे। लेकिन उसकी बात सुनकर सब हंसने लगते हैं। अब दो मिनट खत्म हो जाते हैं और पंद्रह सेकंड का काउंटडाउन शुरू होता है। डॉज फिर से उन्हें समझाने की कोशिश करता है, लेकिन फिर से वो उस पर हंसने लगते हैं और उसे मारने लगते हैं। लेकिन तभी दरवाजे पर कोई जोर से नॉक करता है। डॉज कहता है वो आ गए। तभी अचानक गोलियां चलने लगती है और बाहर से एक आदमी आता है। डॉज देखता है ये वही आदमी है जो सुबह उसे बस में दिखा था, वो पांचवा शिकारी था। डॉज बाथरूम में छुप जाता है। वो बाहर देखता है तो पाइप से चढ़कर वो आदमी भी ऊपर आ रहा था। डॉज अब बुरी तरह फंस गया था। वही बाहर वो अकेला ही सब लोगों को मार देता है।
इस तरफ पाइप से चढ़कर दूसरा आदमी खिड़की तक आ गया था। तभी बाथरूम के बाहर से गोलियां चलती है, जिससे वो आदमी नीचे गिर जाता है। डॉज उस आदमी से कहता है वो गन यूज नहीं कर सकता, लेकिन तब वो आदमी अपनी इलेक्ट्रिक गन निकालता है, जिसके एक ही शौक से इंसान की जान चली जाती है। लेकिन तभी उस गैंग का आखिरी आदमी पीछे से उस शिकारी को शूट कर देता है और खुद भी मर जाता है। मतलब इस बार भी डॉज की किस्मत ने उसका साथ दिया। वो एक गन और अपनी गोलियां और फोन लेकर बाहर निकलता है। बाहर वो क्लीनर से टकराता है। क्लीनर उसे भागने कहता है। डॉज बाहर था, तभी उसके पीछे वो सूट वाला आदमी पड़ जाता है। डॉज किसी तरह भागते हुए एक गली में गायब हो जाता है, जहां वो आदमी उसे ढूंढ नहीं पाता। ये बात माइल्स को भी पता चल गई थी। वो क्लीनर को अपना काम जल्दी करने कहता है, क्योंकि किसी भी वक्त वहाँ पुलिस आ सकती है। क्लीनर उस शिकारी के उंगलियों के निशान तेजाब से मिटा देता है। इस तरफ माइल्स देखता है डॉज हॉस्पिटल में जा रहा है। डॉज काउंटर पर जाकर बताता है ये दवा उसे डॉक्टर सिंगल ने दी थी, लेकिन रिसेप्शनिस्ट देखकर बताती है ये तो कोई आम पेन किलर है। डॉज उससे खुद का रिकॉर्ड चेक करने कहता है, लेकिन उसका कोई भी रिकॉर्ड यहाँ नहीं था और ना ही उन डॉक्टर्स का। वो कहता है लेकिन कुछ दिन पहले ही वो डी विंग में उनसे मिला था, लेकिन वो बताती है डी विंग महीनों से अंडर कंस्ट्रक्शन है। फिर तुरंत ही माइल्स को डॉज का कॉल आता है और यहाँ पता चलता है डॉज को कोई ब्रेन ट्यूमर नहीं है, बल्कि माइल्स ने उसे इस गेम में फंसाया है। उसके पास अभी भी गन थी। माइल्स उसे गन फेंकने कहता है, वरना वो शिकारियों को भी गन रखने की परमिशन दे देगा। लेकिन अब डॉज उसका कोई भी रूल मानने के लिए तैयार नहीं था। लेकिन माइल्स बताता है उसकी बीवी के साथ उसका एक खास आदमी है। पहले डॉज को लगता है वो किसी शिकारी की बात कर रहा है, लेकिन माइल्स बताता है उसके साथ वो है जिसे डॉज की हर रूटीन पता है, वो कब खाता है, क्या पीता है, सब कुछ। तब डॉज को समझ में आता है वो लूगर की बात कर रहा है, क्योंकि उसने लूगर के सारे पैसे गवा दिए। पचास हजार डॉलर में उसने लूगर को बेहोश किया। माइल्स बताता है उसके पीछे हमेशा नकली पुलिस रहती थी ताकि कब वो बेहोश होकर गिरे। फिर नकली डॉक्टर्स, नकली वार्ड बॉय, माइल्स ने उसके पीछे बहुत पैसे खर्च किए थे, इसीलिए वो माइल्स को गेम कंटिन्यू करने कहता है, क्योंकि सुबह होने में बस डेढ़ दो घंटे बचे थे और अगर वो जीत गया तो माइल्स अपने वादे का पक्का है। डॉज तुरंत ही पे फोन से वॉल को कॉल करता है। वो उसे बताता है उसे कोई कैंसर नहीं है, उन्हें फंसाया गया है और लूगर भी उन लोगों के साथ मिला हुआ है। वो वॉल को उस जगह बुलाता है जहां उसने उसे प्रपोज किया था। वॉल लूगर से कहती है डॉज यहाँ आ रहा है। वो बहाना बनाकर यहाँ से जाने की कोशिश करती है, लेकिन लूगर उसे जाने नहीं देता, जिससे उसे भी लूगर पर शक हो जाता है। जब लूगर चाय लेने जाता है तब वाल वहां से निकल जाती है। माइल्स का क्लीनर उसे गेम रोकने बोल रहा था, क्योंकि डॉज को अब सब पता चल गया है और अब वो कुछ भी कर सकता है। लेकिन यहाँ पता चलता है ये गेम 2000 साल से चला आ रहा है और माइल्स इसे बंद नहीं करने वाला। अब उन्हें डॉज को गेम खेलने के लिए मजबूर करना होगा। वही वाल उस जगह पहुंचती है जहां डॉज ने उसे बुलाया था।
तभी वहाँ पुलिस ऑफिसर आता है, लेकिन उसकी कार में वो पुलिस वाला भी था जो उसे हॉस्पिटल के बाहर मिला था। वो वॉल को पकड़ लेते हैं। तभी वहाँ डॉज आता है, लेकिन उन्होंने वाल को गन पॉइंट पर रखा था। वो डॉज को गेम कंटिन्यू करने कहते हैं और वाल को किडनैप कर लेते हैं। मतलब अब डॉज को गेम खत्म करना ही होगा। वो लोग वाल को माइल्स के पास लेकर आते हैं। माइल्स उससे अच्छे से पेश आता है। वो बताता है उन्होंने उसका फोन टैप कर रखा है, इसीलिए जब उसने पुलिस को कॉल किया था तब उसका नकली पुलिस वाला उसके घर आया था। फिर वो बताता है डॉज एक गेम में है जिसमें उसका शिकार किया जा रहा है और उसके अकाउंट में वही पैसा आ रहा है जिसे डॉज ने जीता है और उसने डॉज को इस गेम में लाने के लिए मजबूर किया। ये सुनते ही वाल उसे एक चिपका देती है, लेकिन माइल्स बुरा नहीं मानता। वाल डॉज के लिए बहुत परेशान हो गई थी। दूसरी तरफ डॉज अपने डैड के पुराने गैरेज में आता है और वहाँ जाल बिछाता है। मतलब अब वो शिकारियों का शिकार करेगा। बाहर तीनों भी शिकारी देखते हैं उसके डैड के गैराज की लाइट जल रही है और तब ही आखिरी घंटा भी शुरू होता है और सभी को उसकी लोकेशन मिलती है। लेकिन इस बार डॉज उनका इंतजार कर रहा था। तीनों भी गैरेज के सामने मिलते हैं। अब उनके पास भी गन थी। वो दोनों तुरंत अंदर भागते हैं, लेकिन वो सूट वाला आदमी आराम से अंदर जाता है। वो लोग अंदर डॉज को ढूंढ रहे थे, लेकिन डॉज अचानक उस आदमी को गन पॉइंट पर ले लेता है। डॉज उससे वाल के बारे में पूछता है, लेकिन उसे पता नहीं था। डॉज उसे कहीं ले जा रहा था, लेकिन अचानक वो डॉज पर हमला कर देता है। यहाँ दोनों में फाइट शुरू होती है, लेकिन डॉज फाइट बैक करता है और उसका हाथ एक जगह फंसा देता है। वो ऊपर की तरफ जाता है लेकिन गिर जाता है। तभी कोई आकर उसकी गन उठाता है। डॉज पूछता है उसने उसे फिर से कैसे ढूंढ लिया। वो लूगर था। वो कहता है क्योंकि उसने भी गैराज की लाइट देखी। डॉज यहाँ उसे उन लोगों के साथ मिले होने के लिए कन्फ्रंट करता है, लेकिन लूगर कहता है उसने ऐसा कुछ नहीं किया और वो उसका बेस्ट फ्रेंड है। डॉज ये साबित करने उससे गन वापस मांगता है, लेकिन तब लूगर गन फायर कर देता है। लेकिन डॉज देखता है लूगर ने उसके पीछे खड़ी उस लड़की को गोली मारी थी, वो मर जाती है। वो कहता है किसी ने डॉज को उसके खिलाफ भड़काया है, लेकिन तभी लूगर के कंधे पर कोई शूट कर देता है। ये वही सूट वाला आदमी था। डॉज लूगर को कहीं लेकर जाता है और कोई लीवर खींचता है जिससे फ्यूल बहने लगता है। ये वो सूट वाला आदमी भी देखता है, लेकिन जाने से पहले डॉज उसमें आग लगा देता है। सूट वाला आदमी तुरंत वहां से भागता है। इस आग से गैराज में जोरदार ब्लास्ट होता है जिसमें वो आदमी मतलब चौथा शिकारी भी मारा जाता है। इस ब्लास्ट को माइल्स का क्लीनर और वाल भी देख रहे थे। इस तरफ किसी टनल से डॉज और लूगर सही सलामत बाहर निकल गए थे। डॉज लूगर से माफी मांगता है उस पर शक करने के लिए। कुछ ही देर में एम्बुलेंस और पुलिस आ जाएगी, वो उसे हॉस्पिटल ले जा लेंगे और डॉज ये गेम खत्म करने जाता है। वो जाकर माइल्स के क्लीनर को पकड़ता है और उससे वाल का पता पूछता है। वो कहता है वो ये बात जानकर हैरान रह जाएगा कि वाल कहाँ है। फिर डॉज कहीं आता है। दरअसल ये उसकी ही अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग थी, मतलब पूरे समय से माइल्स डॉज की ही बिल्डिंग में था। जब डॉज अंदर जाता है उसे वाल बंधी हुई मिलती है, लेकिन माइल्स और उसकी टीम वहां से जा चुकी थी। दोनों एक दूसरे से मिलते हैं। दोनों वहां से जा ही रहे थे तभी उन पर गोलियां चलती है। दरअसल वो सूट वाला आदमी अभी तक जिंदा था।
डॉज की गोलियां भी खत्म हो जाती है। वो वाल से कहता है वो आदमी उसके पीछे पड़ा है, इसीलिए डॉज वहां से भागता है। वाल कुछ गिराकर उस आदमी को डिस्ट्रैक्ट करती है। सूट वाला आदमी वाल की तारीफ करता है और डॉज के पीछे भागता है, लेकिन डॉज एक डेड एंड पर आ गया था। वो कहता है अभी उसके पास गन नहीं है, अगर वो गन यूज करेगा तो ये रूल्स के खिलाफ होगा, इसीलिए वो गन फेंक देता है और उस पर चाकू से हमला करता है। डॉज बचते हुए गिर जाता है, लेकिन एक पिलर को पकड़ लेता है। अब उसके बचने का कोई भी रास्ता नहीं है। वो आदमी चाकू डॉज के हाथ पर मारने ही वाला था, लेकिन तभी सूरज निकल जाता है और गेम ओवर होता है। और जैसा मैंने आपको बताया था, ये आदमी पूरे रूल्स फॉलो करता है, इसीलिए वो चाकू रखकर डॉज को ऊपर खींचता है। फिर डॉज की तारीफ करता है क्योंकि उसने बहुत अच्छे से गेम खेला। फिर गाना गाते हुए वहां से चला जाता है। वाल भी उसे हैरानी से देख रही थी, ये कैरेक्टर मेरा फेवरेट है। फिर वो दोनों एक दूसरे से मिलते हैं क्योंकि इतनी तकलीफों के बाद भी डॉज जीत ही गया। तभी उसे माइल्स का कॉल आता है। वो उसे कॉन्ग्रेचुलेट करता है और अपनी आगे की जिंदगी आराम से जीने कहता है। डॉज फोन फेंक देता है। अब उनके पास 24.5 मिलियन डॉलर थे और वो जिंदा भी है और लूगर भी बस जख्मी हुआ था। फिर हम माइल्स और उसके क्लीनर को कहीं जाते हुए देखते हैं। फिर माइल्स अपने अगले शिकार की फाइल देखता है और इस शहर से चला जाता है। और इसी के साथ ये सीरीज भी यही खत्म होती है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये सीरीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी ही अमेजिंग मूवीज और सीरीज देखने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली बार किसी और अमेजिंग मूवी के एक्सप्लेनेशन के साथ। Peace out.